Hi everyone, welcome to Jimsorbit. अब हम एक्सरसाइज 9.5 का क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे और पार्ट वन में क्वेश्चन नंबर 4 तक जब किया था तो मैंने उसके शुरुआत वाले में बता दिया था कि इस एक्सरसाइज के पीछे का क्या लॉजिक है, क्या प्रोसेस है और होमोजीनियस फंक्शन क्या होते हैं, उन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होती है, एक्सप्लेन कर दिया है, तो प्लीज़ उसको देखिएगा। और इसमें मैं क्वेश्चन नंबर 5 ऑनवर्ड्स करूँगा, ठीक है। Let's start. तो सबसे पहला स्टेप होता है आपको d y by d x equals to लिखना होता है जो फंक्शन है। इसको मैंने बताया था दो तरीके हैं, या तो आप इसको function of y x comma y मानिए, फिर लैम्डा एक्स लैम्डा वाई रखिए और सिंप्लीफाई करके दिखाइए कि लैम्डा की पावर जीरो आती है, या फिर आप इसे function of y by x दिखा दीजिए, तो फिर ये होमोजीनियस फंक्शन डिग्री जीरो का हो जाता है। और होमोजीनियस फंक्शन क्योंकि डिग्री जीरो का होता है तो इसीलिए पूरी इक्वेशन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होती है। ये मैंने पिछले पार्ट में बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन किया है। पहले क्या करना पड़ेगा, x square by x square को सेपरेट करना पड़ेगा, तो वन, फिर y square by x square को मैं y बाई एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ और ये हो जाएगा x y by x square. तो अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करता तो क्या आता, y बाई एक्स आता आता तो मैं इसको as it is y by x लिख दे रहा हूँ। अब इतना तो आप होशियार हो ही गए हो कि आप समझ जाते हो, मैंने एक्स स्क्वायर को इंडिविजुअली तीनों टर्म पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। ऐसा करने से ये जो पूरा फंक्शन है, this function is now a y by x function लिख दीजिएगा, and hence the differential equation is a homogeneous differential equation. और जब ऐसा होता है तो हमें बताया गया है कि we we substitute y is equal to v x और dy by नहीं नहीं y equal to v x, this implies dy by d x को किससे रिप्लेस करते हैं, v plus x dv by d x से। और जब हम ऐसा करते हैं तो क्या होता है, हाँ बिल्कुल सही बात है, जब हम ऐसा करते हैं तो हम लिखते हैं v plus x dv by d x और y by x की जगह हम v लिख देते हैं, तो ये हो जाता है two v square plus v। बहुत ईजी है, प्लस we plus we उधर भी है तो ये कैंसिल हो जाएगा। अरे भाई y we x के बराबर था ना, तो v किसके बराबर है, y बाई एक्स के ना, तो y बाई एक्स को रिप्लेस कर दिया इस इक्वेशन में, इक्वेशन नंबर वन में। इसको उठा के रख दीजिए ये सेकेंड और थर्ड को, ठीक है, समझ गए। चलिए तो ये यहाँ पे हम थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इस इक्वेशन पे फोकस करिए, येलो वाली इक्वेशन पे। तो ये होगा x, सुनिए ये पूरा एक्सप्रेशन नीचे आएगा, तो one upon one minus two v square, one upon one minus two v square d v is equals to ये आ जाएगा डी एक्स और ये होगा वन बाई एक्स। अच्छा इसको थोड़ा सा सही करते हैं, ये वन टू को बाहर निकालते हैं क्योंकि यहाँ टू नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे टू बाहर आएगा तो ये वन बाई टू हो जाएगा, सही है, समझ गए बात को, माइनस वी स्क्वायर और ये पूरा टू यहाँ पे बाहर आ गया, कोई दिक्कत नहीं, मैंने टू को कॉमन खींचा, वन के पास नहीं तो डिनोमिनेटर में आ गया और उसके पास तो था ही।
समझ रहे हैं? बहुत ही ईजी है, बहुत ईजी है, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको आपको स्टैंडर्ड फॉर्मूले याद होने चाहिए इंटीग्रेशन के, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो मैं इसको टू को बाहर लिख लेता हूँ, ये है वन बाय, थोड़ा मैं ऐसे करके लिख लेता हूँ कि वन बाई टू, इसको मैं लिख रहा हूँ वन बाय रूट टू का होल स्क्वायर। अरे वन बाई टू को तो मैं वन बाई रूट टू का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ ना, रूट टू का स्क्वायर टू ही तो होता है, minus v square d v integral one by x d x. क्यों कर रहा हूँ? हाँ, क्योंकि एक फॉर्मूला है वो कहता है कि one upon a square minus x square का इंटीग्रल होता है one upon two a log of a plus x upon a minus x. सही है? तो अगर ऐसा होता है तो हम क्या लिखेंगे, ये तो वन अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये वन अपॉन टू ए, तो ये हो जाएगा, sorry, one upon two a, a क्या है वन बाय रूट टू, ए क्या है one by root two log of a plus x, तो one by root two plus x one by root two minus x, सही है। और ये क्या होगा log of x plus c लिख लेना हो तो सी लिख लीजिए, लॉग सी लेना हो तो लॉग सी ले लीजिए, ठीक। चलिए अब सिंप्लीफाई करेंगे, तो ये टू है, ये रूट टू, तो ये रूट टू बन जाएगा, तो कुल मिला के यहाँ आ जाएगा one by two root two log of, simplify कर लीजिए तो ये हो जाएगा one plus root two times x, root two LCM लिया ना, हाँ यहाँ भी रूट टू एलसीएम लिया, तो दोनों के डिनोमिनेटर की वजह से दोनों को कैंसिल हो जाता है, सिंपल है ना। रूट टू का एलसीएम लूंगा यहाँ पे तो one plus root two x upon root two आएगा, यहाँ one minus root two x upon root two आएगा, तो root two root two cancel हो जाता है, और सिंपल मैथ्स है वहां पे, ठीक है। तो ये हो जाएगा लॉग सी एक्स, अब एक्स प्लस सी ले लिया तो लॉग सी एक्स, ठीक है। अच्छा ए so sorry so sorry I am so sorry, one thing, ये वी है भाई <laughs> अभी रिप्लेसमेंट नहीं किया मैंने, वो मैंने फॉर्मूले बस देखा नहीं अभी। अरे वी है ना, लॉग एक्स की जगह वी लिखा हुआ था, ठीक है। अच्छा वी, वी की जगह क्या रखना होता है, y by x, v की जगह क्या रखना होता है, y by x, तो ये हो जाएगा one by two root two log of one plus root two y by x upon one minus root two y by x, log c x लिखते चलेंगे। इसके बाद आ जाएगा one by two root two log, ये देखिए x plus root two y हो जाएगा, x plus root two y upon x minus root two y equal to, ये टू रूट टू को चाहते हैं तो यहाँ से हटा दीजिए आप, it's not looking good here, आप चाहो तो यहाँ से टू रूट टू को हटा दो, तो ये हो जाएगा two root two times log of c x. Two root two को इसकी पावर बना सकते थे, अजीब ही है, और ये लॉग हट जाते, बस यही एक लौता स्टेप है जो किया जा सकता है। अब मुझे नहीं पता कि आपकी बुक कहाँ आंसर छोड़ रही है इसमें, उसी के हिसाब से इसको मॉडिफाई किया जा सकता था। तो ये c x to the power two root two हो जाता है, लॉग लॉग हट जाएगा दोनों साइड से, उधर नहीं लिखा तो इधर भी नहीं लिखा है, ठीक है। M log a log a to the power m होता है ना, इसलिए कैसे भी कर लीजिए, ठीक है। समझ गए बात को, नेक्स्ट करते हैं।
ओके, तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है x d y minus y d x. अरे कोई बात ही नहीं है, हमें तो डी एक्स को पहले इकट्ठा करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा x d y is equals to root over x square plus y square d x plus y d x, ठीक है। अब डी एक्स कॉमन जाएगा तो आएगा x square plus y square plus y, ये आ जाएगा डी एक्स, ये हो जाएगा एक्स डी वाई, सही है। अब क्या होगा, d y by d x, तो d y by d x equals to root over x square plus y square plus y upon x. अब इसमें ना y बाई एक्स का फंक्शन बनाया जा सकता है, ऐसा कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बस इस x को सेपरेट करना होगा। सुनिए मेरी बात को तो ध्यान से, इस x को सेपरेट करना होगा इस पर और इस पर। चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये हो जाएगा root x square plus y square upon x plus y upon x, बन गया एक जगह वाई अपॉन एक्स। देखा यहाँ कैसे बनेगा, स्क्वायर रूट को पूरे पे ले आएंगे। अब क्योंकि हमारे डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट नहीं था, तो अगर x बाहर लिखा हुआ है और उसको मुझे स्क्वायर रूट में लिखना है तो मुझे x स्क्वायर ही तो लिखना पड़ेगा, समझ गए कि नहीं भाई। अगर डिनोमिनेटर में x लिखा है, मुझे उसको रूट के अंदर डालना है तो उसको x स्क्वायर की तरह ही तो डाल पाऊंगा, तभी तो वो x बन के बाहर आता होगा। तो ये आपका पूरे रूट पे लिखना है तो x square plus y square upon x square लिख दीजिएगा, सही है, यहां तक समझ गए। अब एक बात बताइए, अब सेपरेट करना है तो क्या हो जाएगा, root over x square by x square plus y square by x square, सही है, प्लस वाई बाई एक्स, ठीक, यहां तक समझ गए। Sorry, d y by d x लिखा हुआ था। अब क्या करेंगे, हाँ बिल्कुल सही बात है, one plus y square by x square, basically y by x का whole square plus y by x और d y by d x. देखा आपने, मैंने कैसे पूरे फंक्शन को y बाई एक्स के फॉर्म में लिख लिया, क्योंकि अब ये होमोजेनियस फंक्शन है और पूरी इक्वेशन डिग्री जीरो का भी है। अगर आप लैम्डा बाई और लैम्डा एक्स रखेंगे तो लैम्डा कैंसिल हो जाएगा, तो बेसिकली लैम्डा की पावर जीरो है, तो ये फंक्शन जीरो ऑर्डर का, जीरो डिग्री का है और इसीलिए ये एक होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है। इसको सॉल्व करने के लिए हम y बाई एक्स को v से रिप्लेस करते हैं, या हम कह सकते हैं कि y equal to v x रखते हैं, जिससे कि dy by D x आता है v plus x d v by d x. तो जब हम ऐसा करेंगे तो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे आ जाएगा v plus x d v by d x, वहां पे आएगा root over one plus y by x का whole square, y by x की जगह क्या लिखेंगे, v लिखेंगे, बिल्कुल सही बात है, one plus v square plus y by x, तो प्लस वाई बाई एक्स करेंगे तो क्या आएगा, v आएगा। समझे क्या होता है? हाँ ये हमेशा हो जाता है। मैक्सिमम क्वेश्चन में आपको बता रहा हूँ v कैंसिल होता है, मैक्सिमम क्वेश्चंस में v कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये देखिए dx है, ये v है, तो इधर इसको नीचे बुलाना पड़ेगा, तो one upon root over one plus v square, सही है, one upon root over one plus v square, ये हो जाएगा dv is equals to one upon x d x.
सही है, ठीक है। तो ये इतना सिंपल सा आ गया, one upon root over a square plus x square का क्या होता है, हाँ ये होता है log of x plus under root one plus x square, log of x तो यहाँ पे v आएगा प्लस जो भी कॉपी पेस्ट हो, ठीक है, is equals to log of x। समझ गए। तो यहां से अब हमें क्या करना है, एक इंटीग्रल का साइन लगाना भूल गया मैं, I am sorry, plus log of c भी तो लिखना है, हाँ। अब बस log हट जाएगा तो ये हो जाएगा v plus root over one plus v square, log x plus under root one plus x square, ठीक है, is equals to log x। तो log x, अच्छा log लिख देता हूँ, तो ये हो जाएगा log x plus c, तो log सी x हो जाएगा, ठीक है, समझ गए बात को। तो ये हो जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा v plus root over one plus v square is equals to log, log हट जाएगा सी एक्स। अब v की जगह क्या रख देंगे, y by x plus root over one plus y by x का whole square is equals to c x। और अब क्या हो जाएगा, सिंप्लीफाई हो जाएगा, क्या आएगा ये x x मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, अच्छा एलसीएम ले सकता हूँ, ठीक है। तो y by x ये सिंप्लीफाई होगा तो x square plus y square का रूट अपॉन एक्स स्क्वायर होगा, पर रूट में होगा तो x x एलसीएम चला जाएगा तो y plus root over x square plus y square is equal to c। ये एलसीएम x है, x पहुंच जाएगा सी एक्स स्क्वायर। समझ गए, आ गया। तो इस तरीके से ये वाला क्वेश्चन किया जा सकता था, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं। तो अब हम इसमें क्या कर लेंगे, सिंपल सा x cos y by x plus y sin y by x, बस आपको y by x करना है। तो क्या हो जाएगा, देखिए x cos, सुनिए मेरी बात ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनिए, ये पहले से ही सजा हुआ है, ठीक है बेटा। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखिए y बाई x का ही फंक्शन है। अब मुझे दिखाना है यहाँ पे x को बुला के मैं एक बार आपको बता रहा हूं कि है y बाई x का ही फंक्शन, और यहाँ से dx हटा दीजिएगा, ठीक है, और ये पूरा अपॉन, ये पूरा इधर भेज दीजिएगा क्योंकि dx इधर जाएगा ना, इसीलिए इसको इधर लिखना है। तो क्या हो जाएगा y sin y by x minus x cos y by x, और x तो इधर ही आ चुका है, इधर मैंने लिख लिया। अगर आपको इधर नहीं लिखना है, सुनिए मेरी बात को, अगर आपको यहाँ ऐसे नहीं लिखना है तो आप क्या करिए, यहाँ y लिख दीजिए, यहाँ x लिख दीजिए, अभी भी y बाई x ही है, equals to d y by d x. देखिए इतना वाला पार्ट तो बहुत कॉमन है और मैं रिपीट कर रहा हूं तो इसलिए अभी नहीं करना चाहता आगे मैं। तो अब हमें क्या करना होगा, हमें अब सिंपली y बाई एक्स को रिप्लेस करना है v से। तो ये हो जाएगा x cos v। ये है एक होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन, ये आपको प्रूव करना होता है, लेकिन अगर फंक्शन y बाई एक्स का है तो बस डायरेक्टली लिख सकते हैं होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। तो ये हो जाएगा x cos v। Actually ये एक्सरसाइज बहुत लेंदी है और अगर मैं इसको पूरा प्रॉपर वैसे सॉल्व करूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा और रिपीट है, कुछ नया नहीं सिखा रहा मैं उसमें, इसीलिए मैं ऐसा जल्दी में कर रहा हूं। तो y की जगह क्या आएगा, vx sin v, इस y की जगह भी आप क्या लिख सकते हैं, v vx, ठीक है। अच्छा ये प्लस के अंदर है तो ये ब्रैकेट लगा देते हैं, नहीं तो ये मिस इंटरप्रेट हो जाएगा अभी थोड़ी देर में और ये सब खेल खत्म हो जाएगा हमारा। <laughs> ठीक है, तो y की जगह vx sin v cos y by x की जगह v और ये हो जाएगा x। यहाँ पे आएगा v plus x dv by dx। अरे कितनी बार बताया अभी पिछले पार्ट में भी ना कि y इक्वल्स टू अगर हम vx मानते हैं तो dy by dx की value v plus x dv by dx आती है, ठीक है। अच्छा ऐसा करने से क्या होगा, ध्यान से लगाइए दिमाग अपना। अब सुनिए क्या होगा, आपके ये x और ये x तो जा रहे हैं, यहां से तो कैंसिल आउट हो गया। अब सुनिए मेरी बात को बड़े ध्यान से देखिए, ये लिखा है x cos v, x common जा रहा है तो ये लिखा है cos v plus v sin v, सही बात है। और यहाँ पे v लिखा रहेगा, v मत भूलिएगा, अभी जरूरत है उसकी। यहाँ पे देखिए x कॉमन जा रहा है तो ये बचेगा v sin v minus cos v equals to लिखा है v plus x dv by dx। अब आप इस v को मल्टीप्लाई कर दीजिए और इस v को माइनस करके इधर बुला लीजिए, तो ये हो जाएगा v cos v plus v square sin v upon v sin v minus cos v, इस v को इधर बुला रहे हैं, minus v x dv by dx। कितना इजी हो गया। आप सिर्फ पता है ये टर्म मत देखिए इतने बड़े बड़े, बस ये देखिए कि कर क्या रहे हैं। एक बार इधर मल्टीप्लाई, बिल्कुल हमें आता है, एक बार इधर से प्लस का इधर बुला के माइनस। अब वो टर्म बड़ा है तो इससे थोड़ी हो गया, मैथ्स तो अभी भी सिंपल ही लग रही है, कोई आप बहुत हाई फाई इंटीग्रेशन या कुछ तो कभी किया नहीं आपने, सही बात है ना। तो क्यों परेशान होते हैं, मत परेशान हुआ करिए, ऐसे लीजिए, बस सिंप्लीफाई कर रहे हैं हम, जितना हो सके हटाते जाएंगे, कुछ ना कुछ कैंसिल आउट होता रहता है। एक तो इसमें कैंसिल आउट तो ऐसे होता है जैसे नॉर्मल सा केस हो कोई। तो देखिए v cos v plus v square sine v, अब इस v से मल्टीप्लाई होगा v तो क्या आएगा माइनस वी स्क्वायर। अब समझिए आप क्या होता है, sine v minus minus plus v cos v, और क्या बचेगा यहाँ पे x dv by d x. अब रुकिए एक मिनट, मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से करता हूँ जैसे आपको क्लीन दिखे। हाँ अब सुनिए इसमें क्या करेंगे, ये देखिए v sine square v square ये वाला टर्म कट जाएगा, क्या बचेगा v cos v plus v cos v, two v cos v upon v sin v minus cos v is equals to x dv by dx। अब आपको पता है dv के पास v होना चाहिए और dx के पास x, तो इधर उसको बुलाइए dx को, हाँ वन बाई एक्स इधर और इधर इसको भेजिए उस साइड, तो ये हो जाएगा v sine v minus cos v upon two v cos v. सही बात है, क्या आ जाएगा v sine v minus cos v upon two v cos v आ गया। अब देखिए ये डी वी लिखा हुआ है, अब इसको सेपरेट करते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो one upon x d x equals to separate करिए तो v sine v और वन बाई टू को मैं बाहर ले ले रहा हूँ क्योंकि वो तो कांस्टेंट है, बस मुझे v को नहीं ले सकता, वो तो वेरिएबल है ना। तो v sine v upon v cos v minus cos v upon v cos v। बहुत इजी है, मत परेशान होइए, बिल्कुल मत परेशान होइए, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, one upon x d x equals to one upon two, ये क्या है बताइए, हाँ ये है tan v minus one by v d v, और हमें क्या करना है दोनों साइड का इंटीग्रल, सीधी सी बात। तो ये हो जाएगा log ऑफ x हाफ, ये क्या लिखेंगे आप यहाँ पे, अच्छा सी भी यहीं लिख देता हूं मैं, प्लस लॉग सी भी यहीं लिख दे रहा हूँ, लॉग सी लिख दे रहा हूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आएगा हाफ, टेन का होता है लॉग सीकेंट एक्स, क्या होता है लॉग सीकेंट एक्स, तो लॉग सीकेंट एक्स, तो log secant v log sec x या माइनस लॉग कॉस एक्स, जो लिखना हो लिखिए, पर लॉग सेक एक्स यहाँ सही है, माइनस वन बाई वी का लॉग we, ठीक है। सी यहाँ पे लिख दिया है। अब देखिए टू को इधर भेज दीजिए, तो ये हो जाएगा टू, ये मल्टीप्लाई हो रहा है log a plus log b is log a b, ठीक है, log a minus log b is log a by b. अब v क्या है, v को भी रिप्लेस कर दीजिए y by x, और ये भी क्या है y by x, लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, अभी आप कुछ और कर नहीं सकते हैं, ठीक है, इसको आपको ऐसे ही लिखना पड़ेगा। आप चाहो तो log y by x से यहाँ पे चेंज कर लो, पर क्या ही फर्क पड़ेगा, ऐसे ही लिख लो। ये टू को यहाँ पे स्क्वायर कर लो तो ये हो जाएगा सी एक्स का होल स्क्वायर, लॉग लॉग दोनों साइड आएगा तो उड़ जाएगा वो secant y by x upon y by x, तो y बाई एक्स अपॉन लिखा है तो उसको मैं लिख सकता हूँ एक्स बाय वाई, सही बात है, y बाई एक्स ही है ना डिनोमिनेटर में, तो वो एक्स बाय वाई हो जाएगा न्यूमरेटर में, समझ रहे हैं। अब ये हो जाएगा c square x square equals to x secant y by x upon y, इधर से एक्स एक कट कैंसिल हो जाएगा एक टर्म, देखिए एक टर्म कैंसिल हो जाएगा, वाई इधर पहुंच जाएगा, पहुंचने दीजिए उसको, तो ये हो जाएगा c square x y equals to secant y by x, and that's our final answer. समझ गए? देखिए थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना है इन सब क्वेश्चंस में। अगले वाले पार्ट में मैं एट नाइन टेन करूंगा, ये बहुत लेंदी जा रहे हैं और मुझे लग रहा है थोड़ा सा इसमें ना ब्रीदिंग स्पेस होना चाहिए आपके लिए। एक वीडियो में तीन क्वेश्चन, ये बहुत है। अभी तो मैं एक दो स्टेप तो खा गया, वो होमोजीनियस प्रूव ही नहीं किया मैंने, बस बोल दिया है, लिखा नहीं है मैंने कहीं पे। अगर फंक्शन y बाई एक्स का है तो वो एक होमोजीनियस फंक्शन डिग्री जीरो का होता है, वो पूरी इक्वेशन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होती है, ये लिखना होता है, ठीक है।
और इसके बाद मैंने सिर्फ डिफरेंट सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, मैं सही बता रहा हूँ, आपको झूठ नहीं बोल रहा इसमें कुछ भी, सिर्फ सिंप्लीफाई करता हूँ और सेपरेशन, बस सिंप्लीफाई सेपरेशन सिंप्लीफाई सेपरेशन और हो जाता है, ठीक है। तो I hope you understood this all. Please rewatch the video, please try to solve on your own, अपने आप सॉल्व करने की कोशिश करिए, आ जाएगा, बहुत आसान है, विश्वास रखिए, डिफरेंशियल इक्वेशन बहुत आसान होती है, कठिन नहीं होती है, ठीक है। और कठिन वाला पार्ट तो इस बार के सिलेबस से चला ही गया <laughs> तो कर लीजिए इसको इस तरह से, ठीक है। तो I hope you will keep on studying and yeah, we'll see in the next video. Take care.